हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे यूपीपीएससी द्वारा जो RO ARO की वैकेंसी आती है उसी के बारे में बात करेंगे। इसकी वैकेंसी कब तक आ सकती है और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाता है, तो उसी सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, Uttar Pradesh public service commission review officer, assistant review officer, जिसमें नंबर ऑफ पोस्ट जो देख सकते हैं यहाँ 337 पोस्ट के लिए वैकेंसी आ रही है। ये पोस्ट अभी और बढ़ेगा और एप्लीकेशन जो है फॉर्म भरने का जो डेट स्टार्ट होना है जल्दी ही, जब Notification आएगा तो फॉर्म भर पाएंगे, बहुत जल्दी ही आने वाली है कह सकते हैं। हो सकता है नेक्स्ट मंथ इसका Notification आपको देखने को मिल जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो तरह के पोस्ट आते हैं। एक होता है जनरल, यानी RO ARO general होता है, जिसमें कि 228 पोस्ट के लिए आएगी वैकेंसी, और स्पेशल पोस्ट जो होते हैं 109 आ रही है, टोटल 337। यहाँ पर आ, बहुत से कैंडिडेट्स कंफ्यूज होते हैं कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाता है। तो आपको जानकारी के लिए बता दें, जो जनरल पोस्ट होते हैं यानी RO का और ARO का, इसमें सिंपल ग्रेजुएशन मांगा जाता है। आप किसी भी सब्जेक्ट से कहीं से ग्रेजुएट होते हैं तो फॉर्म भर पाते हैं। RO के लिए सिंपल ग्रेजुएट और ARO के लिए ग्रेजुएशन के साथ साथ टाइपिंग भी मांगा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और स्पेशल पोस्ट जो होते हैं उसमें ग्रेजुएशन के साथ साथ ओ लेवल भी मांग लिया जाता है, कहीं ट्रिपल सी मांगा जाता है, तो वो स्पेशल पोस्ट के लिए होता है। तो आप लोग कंफ्यूज बहुत रहते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। अगर RO ARO general के लिए भर रहे हैं तो वहाँ पर आपको सिंपल ग्रेजुएट होना चाहिए बस, और ARO के लिए आपका टाइपिंग भी साथ में होना चाहिए। और जो स्पेशल पोस्ट होता है वो ग्रेजुएशन के साथ साथ आपका स्पेशल एजुकेशन मांगा जाता है, जैसे कि ओ लेवल हो या ट्रिपल सी हो, इस तरह का। तो जैसा भी Notification में दिया जाता है तो वो दोनों चीज़ें अलग अलग हैं, आप कंफ्यूज मत हो जाया करिए। इसमें कई डिपार्टमेंट में आएगी भर्ती, यूपीपीएससी के लिए RO के लिए कह सकते हैं, सेक्रेटेरिएट के लिए RO और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए RO की पोस्ट आ रही है। इस तरह से देख सकते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट में RO ARO का पोस्ट आ रहा है। तो इसका Notification आपको जल्दी ही देखने को मिलेगा। इसके बारे में हम आपको डिटेल में इन्फॉर्मेशन देंगे, इसलिए चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। जैसे इसका Notification आता है हम अपने चैनल के माध्यम से आपको ज़रूर बताएंगे। इसकी तैयारी के लिए आप अभी से लग जाइए, क्योंकि Notification आने के बाद अगर तैयारी करेंगे तो आप काफ़ी पीछे रह जाएंगे। बहुत से कैंडिडेट्स जो हैं जिनको क्वालिफाई करना है वो अभी से लग गए हैं और अपनी तैयारी को अच्छे से कर रहे हैं। तो आप भी अपना तैयारी शुरू कर दीजिए। आप लोगों की तैयारी के लिए हम लोग कोर्सेज भी चलाते हैं, क्रैश कोर्स, टेस्ट सीरीज भी चला रहे हैं, तो उसको भी आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये हम लोगों द्वारा टेस्ट सीरीज जो स्टार्ट किया जा रहा है, ये टेस्ट आपका थर्ड जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें कि हमने टोटल 21 टेस्ट इसमें दे रखा है। फुल लेंथ टेस्ट भी है, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी है और साथ ही साथ क्रैश कोर्स वगैरह भी चलाया जाता है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, वहाँ पर जा कर के आप डिटेल इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और इसमें एडमिशन लेकर के अपनी तैयारी को अभी से कंटिन्यू कर सकते हैं।
यदि आपके पास कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, व्हाट्सएप नंबर पर भी पूछ करके जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नए नए अपडेट्स आपको मिलता रहे।